इधर CA Foundation और CA intermediate का एग्जाम चल रहा है सितंबर 2024 का। जो बच्चे नहीं दे रहे, जो बच्चे जनवरी 2025 में दे रहे हैं, पूछ रहे हैं लगातार। मैं इस टॉपिक पे ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, फिर भी बच्चे पूछ रहे हैं जनवरी 2025 का EXAM Date और Exam Form date के बारे में प्लीज़ अपडेट कीजिए। देखो स्टूडेंट्स, अगर आप इस चैनल पे आते हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। नहीं सब्सक्राइब करते हो तभी मेरे हिसाब से डाउट आता है। जैसे कि बच्चों आप लोगों को पता है आखिरी पेपर हुआ था CA intermediate and CA final मई 2024 का, 17 मई 2024 को। अच्छे से आप लोग देखते रहिए और सुनते रहिए ताकि डाउट क्लियर हो जाएगा। 17 मई 2024 को पेपर समाप्त हुआ था मई 2024 का। तो नोटिफिकेशन कब आया था? सितंबर 2024 का, 18 मई 2024 को। जैसे ही एग्जाम समाप्त हुआ उसके अगले दिन नोटिफिकेशन देखने को मिल गया कब से CA intermediate and CA foundation सितंबर 2024 का एग्जाम हो रहा है। लेकिन इस बार सितंबर 2024 का पेपर कब से समाप्त हो रहा है? CA intermediate and CA foundation का फाउंडेशन का तो 20 सितंबर 2024 को और इंटरमीडिएट का 23 सितंबर को। लेकिन जनवरी 2025 का नोटिफिकेशन जब आएगा तो एक ही साथ देखने को मिलेगा CA Foundation और CA intermediate January 2025 का कब से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। अब बात कर लेते हैं नोटिफिकेशन के बारे में। नोटिफिकेशन बहुत जल्द देखने को मिल सकता है CA intermediate and CA foundation January 2025 का कब से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। मेरे हिसाब से 24 या नहीं तो 25 सितंबर को ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। तो जनवरी 2025 का एग्जाम कब से होगा CA Foundation और CA intermediate का? मैं बार बार बोल रहा हूँ, दिसंबर 2024, नवंबर 2024 में कोई भी फाउंडेशन और इंटरमीडिएट का एग्जाम नहीं हो रहा है। सितंबर 2024 के बाद जनवरी 2025 में ही एग्जाम हो रहा है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन 24 या नहीं 25 को देखने को मिल सकता है। कब से आपका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है, कब से एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो रहा है, उसी नोटिफिकेशन में EXAM Date और Exam Form date लिखा होगा। अभी तक डाउट क्लियर हो गया होगा और तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा। मेरे हिसाब से टेंटेटिव डेट क्या बनता है जनवरी 2025 के लिए एग्जाम के लिए, तो CA intermediate and CA foundation का जनवरी के सेकेंड वीक में एग्जाम स्टार्ट हो सकता है। और रही बात के exam form filling, exam form filling आपको नवंबर 2024 के मंथ से स्टार्ट हो सकता है। मात्र और मात्र 17 दिन के लिए ही एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा। इस 17 दिन के अंदर में आप एग्जाम फॉर्म फिल किए तो अच्छी बात है, नहीं फॉर्म फिल कर पाए then दोबारा रीओपन नहीं होगा, चेंज कर दिया गया है गाइडलाइन में। प्लीज बच्चों ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। जो बच्चे पुराने होंगे उनको ऐसा लग रहा होगा कि 28 दिन के लिए ओपन होगा, एक लगभग एक महीना के लिए एग्जाम विंडो। जी जी नहीं बच्चों, सितंबर में या नवंबर 2024 में सीए फाइनल का एग्जाम हो रहा है, उस समय मात्र और मात्र 17 दिन के लिए ही एग्जाम विंडो ओपन था, यानी कि गाइडलाइन में चेंज किया गया। इंपॉर्टेंट चेंज क्या है कि सिर्फ और सिर्फ 17 दिन के लिए ही एग्जाम विंडो ओपन होगा, उसी बीच में आपको एग्जाम फॉर्म फिल करना हो विथ लेट फाइन 17 दिन के लिए ओपन होगा। तो आपको करना क्या है, Chartered Studies के साथ बने रहना है। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए, जैसे ही एग्जाम विंडो ओपन होगा Chartered Studies सबसे पहले वीडियो बना करके अपडेट कर देगा।
इसके अलावा बच्चों कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना CA Foundation और CA intermediate का इस चैनल पे डिटेल वीडियो आ जाएगा। यानी कि आपको कुछ करने का जरूरत ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ Chartered Studies को फॉलो कर लो और आराम से पढ़ाई करते रहो। सारा अपडेट और गाइडलाइन Chartered Studies सब सबसे पहले करेगा, तो आपको चैनल के साथ बने रहना है बच्चों। प्लीज सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। अगर आपका डाउट अभी तक क्लियर हो गया है तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखेगा। क्या चीज़ चेंज किया गया है गाइडलाइन में, सिर्फ और सिर्फ सत्रह दिन के लिए एग्जाम विंडो ओपन होगा। इसके अलावा बच्चों जनवरी 2025 में सेकेंड वीक से एग्जाम स्टार्ट हो सकता है। इसके अलावा नवंबर 2024 में एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो सकता है। डाउट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।